तो चलिए आज बनाते हैं एक ऐसी मिठाई जो सभी को बहुत पसंद आती है। एकदम कम से कम इंग्रेडिएंट में ये मिठाई बनके तैयार होती है और बनने के बाद ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आज हम बनाने वाले हैं besan ke laddu. मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे ये laddu. तो चलिए बनाते हैं। तो इनको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ़ कप घी लिया है। हाफ़ कप से थोड़ा सा कम ही घी लिया है मैंने यहाँ पे। और इसको अब हम एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक नॉन स्टिक की कढ़ाई ली है और गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे हम। घी को थोड़ा सा मेल्ट हो जाने देते हैं और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप बेसन। तो यहाँ पे हमें सारी चीज़ें ना इस तरह से मेज़रमेंट करके ही लेनी है, तभी हमारे laddu एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कप बेसन लिया है, उसके लिए हाफ़ कप से थोड़ा सा कम घी लिया था। क्योंकि हम जब बेसन को हम कंटिन्यूस भूनते जाएँगे ना तो ये बाद में घी रिलीज़ कर देगा तो ये थोड़ा सा गीला सा हो जाएगा। अभी आपको ड्राई लग रहा होगा तो यहाँ पे बेसन को हमें ना एकदम लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। तो बेसन को भूनने में ना पंद्रह से बीस मिनट का टाइम लग सकता है। तो यहाँ पे ये काम हमें थोड़ा पेशेंसली करना होगा और यहाँ पे इसको कंटिन्यूस हम चलाते जाएँगे, वरना ये नीचे से जलने लगेगा। और ये देखिए बेसन को भूनते हुए करीब बारह दस से बारह मिनट हो चुका है। और आप देख सकते हैं थोड़ा सा अभी ये ना इसने घी रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है। हल्का सा ये अभी गीला होने लगा है तो अभी हमें इसको और भूनना है, हमें इसको एकदम गोल्डन कलर इसमें लाना है। तो हम यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे, ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है, हमें इसको मीडियम या हाई फ्लेम पे नहीं भूनना है। तो हम यहाँ पे इसको कंटिन्यूस चलाते जाएँगे। तो besan ke laddu में बस यही एक काम थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है बेसन को भूनने वाला। बट उसके बाद जो laddu बन के तैयार होते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनते हैं। और ये देखिए मैंने इसको पाँच मिनट और भूना है तो करीब मैंने यहाँ पे इसको पंद्रह से सोलह मिनट भून लिया है। और अब आप देख सकते हैं एकदम गोल्डन कलर में आ चुका है ये। तो अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और आप देख सकते हैं इसने घी रिलीज़ कर दिया है, ये अभी थोड़ा सा गीला भी हो चुका है। तो बस यही पहचान है बेसन के भून जाने की और ज़्यादा नहीं भूनेंगे हम इसको, क्योंकि कढ़ाई अभी हमारी काफ़ी गर्म है तो हम इसको दो से तीन मिनट और चलाते रहेंगे इसी तरह से। और इसको ठंडा हो जाने देते हैं, फिर हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे बेसन को हमने टोटल सोलह से सत्रह मिनट करीब भूना है। तो ये देखिए बेसन हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे two third cup powder sugar add करी है, जो घर की नॉर्मल शुगर रहती है उसको मैंने पीस लिया है। आप चाहें तो जो बूरा वाली चीनी आती है ना वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने एक कप बेसन के लिए मैंने यहाँ पे two third cup sugar add करी है, मतलब हाफ़ कप से थोड़ी सी ज़्यादा और एक कप से कम। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ी सी एक्स्ट्रा शुगर ऐड कर सकते हैं। और चीनी को ना अब हम यहाँ पे एक बहुत अच्छे से बेसन के साथ मिक्स करना है। तो जो पाउडर शुगर हमने ऐड करी ना, इससे भी laddu ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और जो बूरा शुगर हम ऐड करते हैं ना, उससे थोड़ा सा क्या होता है कि वो दानेदार बनते हैं। तो यहाँ पे देखिए चीनी को हमने ना काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है बेसन के साथ। और चलिए अब हम अपने laddu बना लेते हैं।
तो थोड़ा सा मिक्सचर हम हाथ में लेंगे, उसको laddu का शेप देके हम अपने सारे laddu बना के तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने यहाँ पे एक laddu बना लिया है। तो हम इसी तरह से अपने सारे laddu बनाएंगे। तो कोई भी ओकेज़न हो या फेस्टिवल हो, आप घर पे इनको आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। थोड़ा सा टाइम टेकिंग है इसमें बेसन को भूनना, बट ट्रस्ट में ये laddu बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बन के तैयार होते हैं। तो हमने यहाँ पे अपने सारे laddu बना लिए हैं। मैंने यहाँ पे इनको थोड़ा सा पिस्ता और बादाम से गार्निश कर दिया है और ये हमारे मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी वाले besan ke laddu बन के तैयार हैं। मैं यहाँ पे आपको एक laddu तोड़ के भी दिखाती हूँ इसका टेक्सचर, क्योंकि ये अभी एकदम फ्रेश है तो थोड़े से ये सॉफ्ट है अभी, और थोड़ा देर आप इनको इस तरह से रख देंगे ना तो एकदम अच्छे से सेट हो जाते हैं, अपनी एकदम अच्छे से शेप ले लेते हैं। तो आप एक बार इन besan ke laddu की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।